भगवान महावीर स्वामी के जीवन की पांच प्रेरक कथाएं। पहली कथा है, उन्मत्त हाथी हुआ जब शांत। राजा सिद्धार्थ की गजशाला में सैकड़ों हाथी थे। एक दिन चारे को लेकर दो हाथी आपस में भिड़ गए। उनमें से एक हाथी उन्मत्त होकर गजशाला से भाग निकला। उसके सामने जो भी आया वह कुचला गया। उसने सैकड़ों पेड़ उखाड़ दिए, घरों को तहस नहस कर डाला और आतंक फैलाकर रख दिया। महाराजा सिद्धार्थ के अनेक महावत और सैनिक मिलकर भी उसे वश में नहीं कर सके। वर्धमान को यह समाचार मिला तो उन्होंने आतंकित राजवासियों को आश्वस्त किया और स्वयं उस हाथी की खोज में चल पड़े। प्रजा ने चैन की सांस ली क्योंकि वर्धमान की शक्ति पर उन्हें भरोसा था। वह उनके बल और पराक्रम से भी भलीभांति परिचित थे। एक स्थान पर हाथी और वर्धमान का आमना सामना हो गया। दूर से हाथी चिंघाड़ता हुआ भीषण वेग से दौड़ा चला आ रहा था, मानो उन्हें वह कुचल कर रख देगा। लेकिन ठीक सामने पहुंचकर वह ऐसे रुक गया मानो किसी गाड़ी को आपातकालीन ब्रेक लगाकर रोक दिया गया हो। महावीर ने उसकी आंखों में झांकते हुए मीठे स्वर से कहा, हे गजराज, शांत हो जाओ। अपने पूर्व जन्मों के फलस्वरूप तुम्हें पशु योनि में जन्म लेना पड़ा। इस जन्म में भी तुम हिंसा का त्याग यदि नहीं करोगे तो अगले जन्म में भी नर्क की भयंकर पीड़ा तुम्हें सहनी पड़ेगी। अभी समय है, अहिंसा का पालन कर तुम अपने भावी जीवन को सुखद बना सकते हो। वर्धमान के उस उपदेश ने हाथी के अंतर्मन पर प्रहार किया। उसके नेत्रों से आंसू बहने लगे। उसने सूंड उठाकर भगवान महावीर का अभिनंदन किया और शांत भाव से गौशाला की ओर लौट गया। दूसरी कथा है ग्वाले की सद्बुद्धि। एक दिन संध्या के समय महावीर भगवान गांव के निकट पहुंचे तो वहां एक वृक्ष के नीचे निश्चल खड़े होकर ध्यान करने लगे। तभी एक ग्वाला अपनी कुछ गायों को लेकर वहां आया और उन्हें संबोधित करते हुए बोला, हे मुनि, मैं गांव में दूध बेचने जा रहा हूँ। मेरे लौटने तक मेरी गायों का ध्यान रखना। इतना कहकर उनका जवाब सुने बिना वह वहां से चला गया। कुछ समय बाद लौटा तो देखा कि महावीर स्वामी ज्यों के त्यों खड़े हैं, लेकिन वहां गाय नहीं है। उसने पूछा, मुनि, मेरा पशुधन कहाँ है? महावीर ने कोई उत्तर नहीं दिया तो इधर उधर देखते हुए वह जंगल में घुस गया और पूरी रात वहां अपनी गायें तलाश करता रहा। इसी बीच गायें चरकर लौट आई और महावीर को घेरने बैठ गई। सुबह थका मांदा ग्वाला लौटा तो गायों को वहां देखकर आग बबूला हो उठा। इस मुनि ने मुझे तंग करने के लिए मेरी गायों को छिपा दिया था, अभी इसकी खबर लेता हूँ। यह कहकर उसने गायों को बांधने वाली रस्सी अपनी कमर से खोली और महावीर पर वार करने को हुआ। तभी एक दिव्य पुरुष ने वहां प्रकट होकर उसे रोक लिया और उससे कहा, ठहरो मूर्ख, यह क्या अपराध करने जा रहे हो? तुम बिना इसका उत्तर सुने अपनी गाय इसकी रखवाली के लिए छोड़कर गए थे, अब पूरी गाय पाकर भी इन्हें दोष दे रहे हो मूर्ख। ये भावी तीर्थकर हैं। यह सुनकर ग्वाला महावीर भगवान के चरणों में गिर पड़ा और क्षमा याचना करके वहां से चला गया। अब कथा नंबर तीन, भील का हृदय परिवर्तन। पुष्कलावती नामक देश के एक घने वन में भीलों की एक बस्ती थी। उनके सरदार का नाम पुरुरवा था, उसकी पत्नी का नाम कालिका था। दोनों वन में घात लगाकर बैठ जाते और आते जाते यात्रियों को लूटकर उन्हें मार डालते। यही उन दोनों का काम था। एक बार सागर से नामक एक जनाचार्य उस वन से गुजरे तो पुरुरवा ने उन्हें मारने के लिए धनुष तान लिया। जो ही वह तीर छोड़ने को हुआ, कालिका ने उसे रोक लिया। स्वामी, इनका तेज देखकर लगता है ये कोई देव पुरुष हैं, ये तो बिना मारे ही हमारा घर अन्न धन से भर सकते हैं। पुरुरवा को पत्नी की बात जच गई। दोनों मुनि के निकट पहुंचे तो उनका दुष्टवत व्यवहार संवेद शांत हो गया और वे अब उनके चरणों में नतमस्तक हो गए। मुनि ने अवधि ज्ञान से भांप लिया कि वह भील ही चौबीसवें तीर्थकर के रूप में जन्म लेने वाला है। अतः उसके कल्याण हेतु उन्होंने उसे अहिंसा का उपदेश दिया और अपने पापों का प्रायश्चित करने को कहा। भील ने उनकी बात को गांठ बांध लिया और अहिंसा का व्रत लेकर अपना बाकी जीवन परोपकार में बिता दिया। कथा नंबर चार, निर्धनता से मुक्ति दिलाई। महावीर मुक्ति पथ पर दृढ़ कदमों से बढ़ते जा रहे थे, तभी पीछे से उन्हें एक करुण पुकार सुनाई दी। उनके कदम ठिठक गए। पीछे मुड़कर देखा तो एक दुर्बल ब्राह्मण लाठी के सहारे गिरता पड़ता दौड़ा आ रहा था। कुछ पल बाद ही महावीर के कदमों में आकर वो धड़ाम से गिर पड़ा। उसकी आंखों से झरझर आंसू बहने लगे। फिर लड़खड़ाती जुबान से वह बोला, मेरी सहायता कीजिए राजकुमार वर्धमान, मुझे कुछ दीजिए, मेरी निर्धनता दूर कीजिए। वह बूढ़ा ब्राह्मण सोम शर्मा था, जो प्राय उनसे दान दक्षिणा लेने आता रहता था। वे भी आवश्यकता अनुसार उसकी मदद करते रहते थे। उसकी हालत देखकर महावीर सहानुभूति से द्रवित हो गए, लेकिन आज देने के लिए उनके पास कुछ भी नहीं था। तभी उन्हें कंधे पर पड़े हुए दिव्य वस्त्र का ध्यान आया। उन्होंने उसे आधा फाड़कर सोम शर्मा को दे दिया। वह खुशी से भर उठा और उसे एक जौरी के पास लेकर गया। जौरी उसे देखते बोला, इसका आधा भाग कहाँ है? यदि तुम वह हिस्सा भी ले आओ तो मैं तुम्हें एक लाख स्वर्ण मुद्राएं दे सकता हूँ। ब्राह्मण में लालच कूट कूट के भर गया और ब्राह्मण वापस महावीर के पीछे पीछे भागा और जहाँ जहाँ वे गए उनका पीछा करता रहा। लगभग एक साल बाद महावीर के कंधे से कपड़े का टुकड़ा गिरा तो सोम शर्मा उसे लेकर भागा और एक लाख स्वर्ण मुद्राओं में उसने उसे बेच दिया। पांचवी और महत्वपूर्ण कहानी है शूलपाणि का क्रोध नष्ट कर दिया और उसका इस प्रकार किया उद्धार। घूमते हुए महावीर वेगवती नदी के किनारे स्थित एक उजाड़ गांव में निकट में पहुंचे।
गांव के बाहर एक टीले पर एक मंदिर बना हुआ था। उसके चारों ओर हड्डियां और कंकालों के ढेर लगे थे। महावीर ने सोचा, यह स्थान उनकी समाधि के लिए ठीक रहेगा। तभी कुछ ग्रामीण वहां से गुजरे और उनसे बोले, यहाँ अधिक देर मत ठहरो मुनिराज, यहाँ तो जो भी आता है उसे मंदिर में रहने वाला दैत्य शूलपाणी चट कर जाता है। ये हड्डियाँ ऐसे ही अभागे लोगों की हैं। ये पूरा गांव कभी हरा भरा होता था, भरपूर इसमें जनसंख्या होती थी। उस दैत्य ने इसे उजाड़ कर रख दिया है। यह कहकर ग्रामीण तेज कदमों से वहां से चला गया। महावीर ने ग्रामवासियों के मन का भय दूर करने की ठानी और उस मंदिर के प्रांगण में एक स्थान पर खड़े होकर ध्यान लगाकर बैठ गए। जल्दी ही वे अंतर केंद्रित भी हो गए। अंधेरा घिरते ही वातावरण में भयंकर गुर्राहट गूंजने लगी। हाथ में भाला लिए शूल पानी दैत्य वहां प्रकट हुआ और उसने महावीर को सुलगते नेत्रों से घूरते हुए भयंकर क्रोध से गुर्राने लगा। उसे आश्चर्य हो रहा था कि उससे भयभीत हुए बिना उसके सामने खड़े होकर ही एक मानव ध्यान साधना में लीन है। वह मुंह से गड़गड़ाहट का शोर करते हुए मंदिर की दीवारों को हिलाने लगा। लेकिन महावीर मुनि ना तो भयभीत हुए, ना ही उनकी निद्रा टूटी। अपने छल बल से शूलपाणी ने वहां एक पागल हाथी प्रकट किया। वह महावीर को अपनी पैनी सूंड चुभोने लगा, फिर उन्हें उठाकर चारों ओर घुमाने लगा। जब महावीर पर कोई प्रभाव इन बातों का, इन घटनाओं का नहीं पड़ा तो वहां एक भयानक राक्षस प्रकट हुआ। वह तीखे नख और दांतों से उन पर प्रहार करने लगा। अगली बार एक भयंकर विषधर उन पर विष उगलने लगा। इतने पर भी महावीर भगवान ध्यानमग्न रहे तो शूलपाणी भाले की नुकीली नोक उनकी आंखों, कान, नाक, गर्दन और सिर में चुभने लगा। लेकिन महावीर ने शरीर से बिल्कुल संबंध विच्छेद कर लिया था, अतः उन्हें जरा भी दर्द का अनुभव नहीं हुआ। यह सहनशीलता की पराकाष्ठा थी जो केवल तीर्थकर में ही हो सकती है। शूलपाणी समझ गया कि यह मनुष्य निश्चित ही कोई दिव्य प्राणी है। वह भय से खुद थरथराने लगा। तभी महावीर के शरीर से एक दिव्य आभा निकलकर दैत्य के शरीर में समा गई और देखते देखते उसका क्रोध पिघल गया, गर्व चूर चूर हो गया, उसका घमंड नाश हो गया। वह महावीर के चरणों में लौट गया और क्षमा मांगने लगा। महावीर ने नेत्र खोले और उसे आशीर्वाद देते हुए करुणापूर्ण स्वर में बोले, शूलपाणी, क्रोध से क्रोध की उत्पत्ति होती है और प्रेम से प्रेम की। यदि तुम किसी को भयभीत ना करो तो हर भय से खुद भी मुक्त रहोगे। इसलिए क्रोध की विष बेला को नष्ट कर दो। शूलपाणी के नेत्र खुल गए, उसका जीवन बदल गया और वो महावीर भगवान का परम भक्त बन गया। तो दोस्तों, ये थी महावीर भगवान से संबंधित पांच पौराणिक कथाओं का संग्रह। आपको कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। अगर ये भगवान महावीर तीर्थकर की कहानियाँ आपको पसंद आई हों तो कृपया इन्हें लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और प्लीज़ हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस महावीर भगवान के पांचों कथाओं का श्रवण करने के लिए, सुनने के लिए हमारा आप सबके प्रति विशेष आभार है। आप सबको नमस्कार।